नमस्कार दोस्तों, मैंने पिछले ही वीडियो में इस कॉन्सेप्ट को डाला है कि आप एक ही एक ही support resistance कैसे 10 से 12 बार ट्रेड कर सकते हैं। तो ये भी वही psycology है दोस्तों, जिसमें मैंने बताया था कि एक जहाँ से बड़ी सेलिंग हो और जहाँ से बड़ी बाइंग हो, वहाँ पर दो अगर अगर आप हॉरिजॉन्टल लाइन draw करते हैं तो उसके बाद जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनते हैं उससे आप बहुत ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। कि आप भी यहाँ पर समझ लीजिए, उसके बाद मैं आपको एग्जाम्पल्स बताते ही जाऊँगा। बीस सेकेंड मैं दे रहा हूँ समझाने में, उसके बाद आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिखाऊंगा कि ये कैसे काम करते हैं। तो एग्जाम्पल देख के आपको ज़्यादा समझ आएगा दोस्तों। एक आपको सपोर्ट वहाँ पर लेना है जहाँ पर ह्यूज फॉलिंग हो, ठीक है, और एक ट्रेंड लाइन वहाँ वहाँ लेना है हॉरिजॉन्टल लाइन जहाँ से ह्यूज बाइंग हो। जैसे कि यहाँ पर लिया, अब देखिए ये कैसे काम कर रहे हैं दोस्तों। ये काम किया, यहीं को सपोर्ट लेके बाइंग हुई है। देखिए यहाँ पर ओपनिंग हुआ है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है अभी, ठीक है, इसीलिए आप इसको पाँच मिनट में मैं डाइवर्ट कर देता हूँ। ओके दोस्तों, तो आपको ज़्यादा समझ आएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ओपनिंग हुआ और यहाँ से कितना बड़ा बाइंग हो गया। इसमें करना क्या है आपको, जहाँ से ह्यूज सेलिंग हो और ह्यूज बाइंग हो वहाँ पर दो आपको हॉरिजॉन्टल लाइन draw करने होते हैं। अब मैं आपको चलता हूँ एग्जांपल लेके ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ आए, ठीक है, कि हमें इसे draw कैसे करना है और कैसे उपयोग करना है। अभी मैं आपको एग्जाम्पल्स की ओर लेके जा रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। तो ये वही वही है दोस्तों, ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, ठीक है। हमने वही कॉन्सेप्ट और वही चीज़ यूज करके हम पूरा कॉन्सेप्ट बनाना है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जहाँ से ह्यूज बाइंग हो, ठीक है, जहाँ जैसे कि यहाँ देखिए, जहाँ से ह्यूज बाइंग हो वहाँ एक सब हॉरिजॉन्टल लाइन लेना है, और जहाँ ये है कि ह्यूज सेलिंग हो, जैसे कि यहाँ पर हुआ है दोस्तों, एक सेकेंड, यहाँ से ह्यूज सेलिंग हुआ है, देखिए, अरे यार एक सेकेंड, यहाँ से ह्यूज सेलिंग हुआ है, हमने दोनों पर एक एक हॉरिजॉन्टल लाइन draw कर दी। अब इसी एक इसी एक support resistance देखना आप कितने बार ट्रेड कर सकते हो, देखना दोस्तों, ठीक है, देखते रहना बस। देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ से जब फॉलिंग होके आया तो यहाँ को रेजिस्टेंस ले लिया। क्यों ले लिया? क्योंकि ये मेजर सपोर्ट है और मेजर रेजिस्टेंस का काम करता है दोस्तों। इससे आप अब बहुत बार आपको मैं दिखाते जाऊंगा, अभी पंद्रह से बीस बार आपको दिखाऊंगा मैं, ठीक है। यह एक ही इसी से आप कितने बार ट्रेड कर सकते हो। यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, देखो ऊपर गया, यहाँ पर को क्यों सपोर्ट ले रहा, आप सोचो कि यहाँ पर को क्यों सपोर्ट लिया भाई। अगर ये फालतू जोन होता है या support resistance अच्छा वाला नहीं रहता तो इसको तो ऐसे ही ब्रेक डाउन कर देते। यहाँ पर देखो बार बार ये सपोर्ट लेने की कोशिश किया, ठीक है, और यहाँ पर अगर ट्रेड भी करते आप तो कम से कम पंद्रह से बीस पॉइंट आप आसानी से कैप्चर कर लेते, ठीक है दोस्तों। अब जैसे ही मान के चलो इसका नीचे आया तो देखिए ये रेजिस्टेंस लेके नीचे चला गया। अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन थोड़ा गैप अप खुला, यहाँ पर फिर रेजिस्टेंस ले रहा था। लेकिन कुछ कंडीशंस होते हैं मार्केट में, उसको भी देखना पड़ता है कि मार्केट का आज व्यू किधर है ऐसे, लेकिन आप ले सकते हो ट्रेड, बार बार ट्रेड ले सकते हो इसी पे हम। तो यहाँ पर ओपनिंग कैंडल था फर्स्ट, तो यहाँ पर ट्रेड नहीं लेते, लेकिन यहाँ पर जब भी मार्केट आता तो हम यहाँ पर ट्रेड ले सकते थे। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए फिर रेजिस्टेंस लिया और आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों मैं, ठीक है, वीडियो पर बने रहना, एक support resistance पे आप कैसे ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस ले लिया, यहाँ पर रेजिस्टेंस ले लिया। आप वीडियो को बार बार देखते रहना, शुरू को ज़्यादा देखना ताकि आपको draw कैसे करना है वो समझ आएगा। यहाँ पर रेजिस्टेंस ले लिया, देखिए यहाँ पर जब आया तो इसी को सपोर्ट लेके कैसे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, क्योंकि ये पावरफुल support resistance है दोस्तों, ठीक है।
देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ पर भी इसको ब्रेक डाउन किया, तो ऐसे कंडीशन में आप नहीं ले सकते, ठीक है। ऐसे कंडीशन में जहाँ पर समझ नहीं आए, और यहाँ पर तो आप समझ सकते हो, जैसे कि यहाँ रिजेक्शन ले रहे हैं, यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, देखिए फिर यहाँ से जैसे ही नीचे आया रेजिस्टेंस लेके यहाँ से नीचे चला गया। तो कितना बार हो गया दोस्तों, कम से कम 10 से 15 बार और दिखा देता हूँ, अगर इधर बना होगा तो, तो इधर नहीं बना है दोस्तों, ठीक है। और आपको एग्जाम्पल्स की ओर मैं ले जाता हूँ और एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, ठीक है, वैसे ही सेम चीज़। हाँ तो यहाँ पर आ गया, देखिए दोस्तों यहाँ यहाँ भी हमने वही कॉन्सेप्ट यूज़ किया है। यहाँ क्या कॉन्सेप्ट यूज़ किया है कि एक जहाँ से ह्यूज बाइंग हो और ह्यूज सेलिंग हो, बड़े बड़े कैंडल्स बने या बड़े बड़े बाइंग हो, बड़े बड़े कैंडल्स बने, वहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेना है और जहाँ पर सेलिंग हो वहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लेना है। इससे फिर वही बनता है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ ये बन गया। अब इसके बाद इसके बाद हमें ट्रेड लेना है क्योंकि यहाँ से हमने इसका ड्रॉ किया, ठीक है। तो इधर ट्रेड लेना है हमें। अब यहाँ पर देखिए इधर आया, यहाँ पर वो रेजिस्टेंस ले लिया। आप यहाँ पर ट्रेड भी करते डाउन के साइड कम से कम तीस पॉइंट आसानी से कैच कर सकते थे। अब जब इसके ऊपर आ गया, यहाँ पर को सपोर्ट लेके देखो ऊपर चला गया, ठीक है दोस्तों। और दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आया डायरेक्ट ब्रेकआउट कर दिया। इसका मतलब आप समझो कि डायरेक्ट ब्रेकआउट हुआ है तो भाई इसका रेजिस्टेंस ले सकता है ऐसा, क्योंकि अगर डायरेक्ट ब्रेकआउट किया है क्योंकि वहाँ पर ताकतवर है सेलर्स, तो जहाँ किसी सपोर्ट और रेजिस्टेंस का डायरेक्ट ब्रेकआउट हो जाते हैं वहाँ पर समझना होता है कि वहाँ पर स्ट्रॉन्ग है सेलर्स या बायर, तभी उसने ब्रेकआउट कर दिया। तो रेजिस्टेंस लेके फिर नीचे आ गया, जब ऊपर चला गया देखिए यहाँ पर ऊपर चला गया, ब्रेकआउट कर दिया, फिर यहाँ नीचे आया, इसी को सपोर्ट लिया, फिर ऊपर चला गया, जैसे ही फिर नीचे आया इसी को रेजिस्टेंस ले लिया, फिर नीचे आ गया दोस्तों। तो इस प्रकार देखना अभी और बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, वीडियो पर बने रहिए बस। आपको देखिए यहाँ पर भी इसका ब्रेकआउट हुआ, फिर नीचे आया तो रीटेस्ट लेके नीचे आ गया। कंडीशन देखना पड़ता है दोस्तों थोड़ा सा बस। यहाँ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ पर इसी जोन को फिर रेजिस्टेंस लेके नीचे चला गया। कितना सारा एग्जाम्पल दिखाऊँ दोस्तों बताओ, बहुत सारा, अब बहुत हो गया दोस्तों, क्योंकि एक ये support resistance कम से कम 10 से 15 से 20 बार उपयोग होता है। तो आपको यहाँ इसको draw कैसे करना है वो वाला दिखा देता हूँ, मेन ड्रॉ मेन दिखा देता हूँ आपको, जहाँ से आपको अच्छे से समझ आए, ठीक है दोस्तों। एक सेकेंड वेट करिए, हमने draw कहाँ किया था, इधर किया था, नहीं अच्छा इधर ही किया, हाँ। जैसे कि हमने यहाँ पर draw किया है, एक ह्यूज सेलिंग हो और ह्यूज बाइंग हो, यहाँ दोनों उस कंडीशन को फॉलो किया गया है, दोनों कंडीशन को फॉलो किया गया, यहीं से ह्यूज बाइंग हुई है, यहीं से ह्यूज सेलिंग हुई है। तो इस कंडीशन में आप जब या इसको draw करने के बाद हमें इधर देखना है, अब इधर ट्रेड करना है कि मार्केट इसके ऊपर जाके इसको रीटेस्ट करे तब हम बाय करेंगे, नीचे जाके रीटेस्ट करें तब हम बाय करेंगे दोस्तों। तो इस प्रकार आप एक ऐसा मेजर support draw कर सकते हैं जिससे बार बार आप ट्रेड ले सकते हो दोस्तों। एक बार और सुन लीजिए, मैं लास्ट में और बता दे रहा हूँ, और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि मेरा सहयोग हो, ठीक है। एक लेना है आपको, एक ह्यूज बाइंग वाला लेना है, एक ह्यूज बाइंग वाला सपोर्ट लेना है और एक ह्यूज सेलिंग वाला सेलिंग वाला जोन लेना है, जहाँ पर आपको हॉरिजॉन्टल लाइन draw कर देना है, जैसे कि बना है दोस्तों। आप चार्ट में ऐसा प्रैक्टिस करिए या ऐसा निकाल लीजिए चार्ट में, ठीक है, चार्ट में निकाल लीजिए ऐसा, फिर आप देखोगे तो समझ आ जाएगी करना क्या है, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सहयोग जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।